नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है इन्वेस्ट राइट की एक नई वीडियो में आशा करता हूँ आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे दोस्तों आज की वीडियो भी है आप के लिए बहुत ही ज्यादा इंपोरटन्ट क्योंकि आप ही के दोरा जो कमेंट्स मुझे बेजे जा रहे हैं उन्हीं को हम लोग यहां डिस्कॉस करते हैं तो जिन लोगों ने कमेंट किये हैं उन demanded किये हैं उनकी लिए भी इंपोर्टन् लेकिन वो confused हैं, comment नहीं कर पा रहे हैं, थोड़ा सा जीजकते भी हैं लोग, कोई दिक्कत नहीं है, आप वीडियोस को देखें, काफी हद तक mutual fund के बारे में जो भी आपके doubt होंगे, वो clear यहां पर हो जाएंगे, क्योंकि देखें हम लोगों के मन में लगबग लगबग same ही doubt रहते हैं, किसी के मन में कुछ थोड़ा बहुत अलग चलता है, तो अगर आप लोग यह series मेरी देखेंगे daily, तो काफी हद तक mutual fund को लेकर जो आपके मन में डर है, कहीं पैसा risk में है, या कहा है, कहा निवेश किया जाता है, मेरा पैसा डूप तो नहीं जाएगा, मेरे पैसे देखें लेते हैं, अपना पहला कमेंट यह है, देनेश्वर जी का कमेंट है, सर मुझे 15,000 की SIP करनी है, और मुझे 5 साल बाद घर भी लेना है, और 20 साल बाद मेरी लड़की के लिए रखना है, मेरी लड़की 10 महीने की है, प्लीज, स्पीक एक वीडियो बना दो, मैं महरा से बात कर रहा हूं, सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर, देखें 15,000 की आपको SIP करनी है, 5 साल बाद आपको घर लेना है, देखें 15,000 की SIP से मुझे नहीं लगता कि 5 साल में आप इतना पैसा बना लेंगे कि आप easily घर ले पाएं, यह आपको एक करोड़ों रुपे मिल गए, SIP में जितना पैसा आप निवेश कर रहे हैं, आपको समय भी निवेश करना होगा, आपको लंबे समय SIP चलानी पड़ती है, यह जो आपका जो दूसरी टॉपिक है, बीस साल बाद आपको आपकी जो गुडिया है, उनके लिए पैसा रखना है उसके लिए ठीक है, आपने SIP अभी से स्टार्ट करिए, बीस साल बाद आपको बहुत अच्छे पैसे यह SIP बना कर दे सकती है, तो देखिए जो पांच साल बाद आपको घर लेना है, आप ऐसा कर सकते हैं, SIP को शुरू कर सकते हैं, पांच साल बाद जब आपको यह 6 साल जब भी आपको घर लेना होगा, थोड़ा सा पैसा आप यहां से निकाल कर, उसमें आपको सपोर्ट मिल जाएगी, बाकी SIP को आप continue रखिएगा, तो यह long term में फिर से आपको returns अच्छे बना कर देगी, कोशिश करिएगा, 15,000 का जो आपका यहां investment रहेगा मंतली, उसमें आ काफी help करेगा आपकी, देखिए, 15,000 का आपका निवेश है, आप यहां क्या कर सकते हैं, आप यहां small cap को जरूर रखिएगा, small cap, आप यहां flexi cap को जरूर रखिएगा, flexi cap, कुछ basic funds होते हैं, देखिए, इनको हमें portfolio में जरूर रखना चाहिए, जैसे कि small cap हुआ, flexi cap हुआ एक category हमारी आगे large and mid cap, इससे आपका large और mid दोनों category यहां cover हो गई, एक category आपकी मिल गई आपको, कोई एक thematic रख लीजी आप, देखिए, इस तरह से आप portfolio थोड़ा सा balance करके चलेंगे, आप चाहे 5 साल बाद थोड़ा बहुत पैसा withdrawal करें, या फिर आप 20 साल तक इसको continue रख ले निकाल ले, इस तरह की investment को लेकर चलेंगे, तो आपके लिए बिलकुल एकदम relief रहेगा, कोई painful चीज आपके लिए नहीं बनेगा mutual fund, जो लोग ज्यादा returns के पीछे mutual fund में भागते हैं, बहुत high risk में पैसे को निवेश करते चले जाते हैं, उनके लिए बहुत painful हो जाता ह तो हमें इस तरह का investment नहीं करना है, simple investment करना है, ताकि जो return से हमें ठीक ठाक मिलते रहें, चलिए, आपका सवाल उम्मीद करता हूँ, पूरा हुआ होगा, चलिए, यह है, वो पाल जीजी का comment है, जाते हूँ, सर मेरे पास एक लाख रुपे है, मैं quant small cap fund में करूँ, या अधि जो PSU fund है, इसमें भी आप कर सकते हैं, देखिए, दोनों funds very high risk category है, एक small cap है और एक thematic है, दोनों को difference समझेए, small cap में क्या होगा, आपका maximum पैसा छोटी कंपनियों में निवेश किया जाएगा, जिनकी ranking 251 से start होकर 500 तक जाएगी, यह तो हो गया small cap, thematic fund में क्या होगा, आपका maximum पैसा, PSU stocks में निवेश किया जाएगा, यह Sun Life PSU fund है, तो PSU stocks में आपका maximum पैसा निवेश कर दिया जाएगा, वहां ranking का फर्क नहीं पड़ेगा company उमें, क्योंकि वो flexi cap की तरह काम करता है, चाहे तो PSU जो funds हैं, वो large cap में आ रहे हो, mid cap में आ रह category है, आप ऐसा भी कर सकते हैं, दोनों में से किसी एक को रख लीजिए, दोनों अच्छे है, long term में दोनों के returns आपको अच्छे मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक लाख रुपे है, 50,000 डाल दीजिए, चाहे तो दोनों में 50-50,000 डाल दीजिए, अगर आप रिस्क की, ICI-CI blue chip में 1000 की, और SBA की contra fund में 1000 की, बिलकुल सही है मैं, कोई दिक्कत नहीं है, और ये बहुत अच्छी बात है कि आप housewife हैं, के बावजूद आप mutual fund में आप जुड़ रहे हैं, आप लोग रिवेश कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी चीज है, जो मेरे बाकी के viewers हैं, उ थोड़ा थोड़ा सा देखिए, सभी के पास थोड़ा थोड़ा पैसा तो रहता है, ये खर्चेगा, उसमें से कुछ पैसा आप निवेश करना शुरू तो कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा, आपके mobile में एब भी रहेगा, आप उसमें देख भी पाएंगे, मेरा पैसा कितना बढ़ रहा है, ये सब चीजे कई बार थोड़ा सा इंटरस्टिंग हो जाती है, हमें मजा भी आता है फिर इंवेस्ट करने में, और कोशिश कीजिएगा, स्टॉक मार्केट से बचेगा, काफी लोग स्टॉक मार्केट में नए-ने जुड़ते हैं और काफी पै है, कॉंटरा भी आपने ले लिया है, और निवेश आपको आगे को बढ़ाना होगा, आप एक फ्लक्सी क्याप रख लीजिएगा, आपका पॉर्टफोलियो पूरी तरह से सही है, आगे बढ़ते हैं, सर परणाम, परणाम सर, सर मैं 5,000 रुपे 15 वर्षों तक SIP करना चाहत है, जो एप है, उसकी रैंकिंग अच्छी हो, आप रिवीव भी देख सकते हैं आपके बारे में, इस तरह से आप अपने लिए चूज कर सकते हैं, बाकी 43 की एज है, 5,000 रुपे की आपको SIP करनी है, देखे अगर आप अपने रिटायर्मेंट को प्लान कर रहे हैं, कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है, 15 साल तक जाएगा, आप इसमें से 2,000 रुपे स्मॉल कैप में रख सकते हैं, 2,000 रुपे स्मॉल कैप, बाकी के आपके 3,000 रुपे बचेंगे, आप इसमें चाहें, तो क्यों डूरेशन आपकी अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इ यहां पर 1500 रुपे करके, 1500 रुपे आप फ्लेक्सी कैप में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी आपको एक बैलेंस पोर्टफोलियो बनाने में help करेगा, इस तरह जें पोर्टफोलियो बना सकते हैं, फिर भी कोई confusion हो, कमेंट कीजीगा है, मुझे स्टाग्रा परमतीन, ETF और mutual fund, सवाल यहां यह है कि investment अगर करना है, तो mutual fund में करें या फिर ETF में करें, देखे, ETF भी अच्छी चीज़ें ऐसा नहीं है, कि ETF कोई भुरा है, ETF के returns भी शानदार है, कई बार mutual fund से ज्यादा returns की भी लोग उम्मीद यहां करते हैं, देखे, ETF में निवेश आप कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा फिर stock market की तरफ गुसना होगा, थोड़ा सा उसको जानना होगा, अगर आप बिल्कुल नहीं चाहते tension लेना, simply invest करना चाहते हैं, तो mutual fund best है, और अगर आप थोड़ा सा stock market को समझना चाहते हैं, थोड़ा सा उसमें deep जाकर returns बनाना चाहते हैं, तो फिर ETF भी अच्छा है, क्योंकि सारा खेल यहां NAV का है, mutual fund में जो NAV आपको मिलती है, वो day end के बाद मिलती है, calculate वो बाद में होती है, ETF में आपको जो NAV है, वो उसी समय के मिल जाती है, थोड़ा सा यह basic difference है, तो कहने का मतलब यह है, simple भाशा में, आगे बढ़ते हैं, यह है सर नमस्कार, मेरा एक सवाल था आपसे, अगर मैं किसी भी broker के माध्यम से mutual fund में invest करता हूँ, यदि मुझे कुछ हो जाता है, तो मेरे पास invest किया हुआ, मेरे घरवालों को कैसे मिलेगा सर, क्योंकि उन्हें mutual fund के बारे में कोई जानकारी नहीं है, इसलिए मैं यह सवाल आपसे जानकारी के लिए कर रहा हूँ, सर यह सवाल काफी लोगों के मन में है, कि आप mutual fund में निवेश तो कर रहे हैं, मान लीजिए आप SIP के थुरू कर रहे हैं, हर मेने 5000-10000 की आप SIP पे करते जा रहे हैं, इन future कोई में सैपनिंग हो जाती है, तो घरवालों को पैसा कैसे मिलेगा, देखिए जो लोग regular plans रहे हैं, कुछ लोग तो इसी चीज को सोचकर regular plans की तरफ बढ़ जाते हैं, कि यह जो मेरा agent है, जिस तरह से LIC वगरा के agent भी होते हैं, कि इनकी जिम्मेदारी है कि मुझे कुछ हो गया तो मेरे घरवालों को यह पैस ली जाएगी, आप कोई घरवालों को बिलकुल knowledge नहीं, आप उनको थोड़ा से इन चीजों के बारे में बताईए, कि मैं अपने पैसे को mutual fund में निवेश करता हूँ, यहां मेरा पैसा निवेश है, आप उनको apps भी दिखा सकते हैं mobile में, क्योंकि इतनी basic जानकारी आप उनको जरूर दे कर रखिए, कि मेरा पैसा इस तरह से निवेश किया जा रहा है, इन future कोई बात ऐसी होती है, तो grow से अगर आपने निवेश किया हुआ है, तो वहां भी आपको customer support मिलता है, आप अपने पैसे को, जो nomini है, उनको पैसा withdrawal कर दिया जाएगा, कोई यहां major दिक्कत मु यह नहीं लगता आएगी, लेकिन थोड़ा सा आप घरवालों को aware जरूर कीजिए, इस बारे में, जहां भी आप पैसा निवेश कर रहे हैं, पता होना जरूरी है, आगे बढ़ता है, सर क्या small cap mutual fund में पैसा डूप सकता है, long term में और क्या returns, mid cap से बुरे देखने को मिल सकते ह हो तो कुछ भी सकता है, ऐसा नहीं है, अब देखे कल future में क्या होगा किसी को नहीं पता, कुरोना काल आ गया था, किसी ने सोचा नहीं था कि ऐसी भी कोई बिमारी आ सकती है, हो तो कुछ भी सकता है, small cap company 251 rank से start होती हैं और 500 rank तक जाती हैं, अब ऐसा नहीं है कि वो सारी company बूरी हैं या वो company दिवालिया हो रही हैं, ऐसा तो नहीं है, कुछ company उनमें भी ऐसे निकलती हैं, जो वाकई थोड़ी loss की तरफ चली जाती हैं, दिवालिया हो जाती हैं, बिग जाती हैं, यह सब चीज़े तो चलती रहती हैं, लेकिन हमारा पैसा सिर्फ एक particular उन company में नि तो ऐसा नहीं है, कि सारा पैसा आपका डूब जाएगा, हाँ returns अप डाउन होते हैं mutual fund में, क्योंकि कुछ company आप डूबने की बात हैं, उसके chances बहुत कम हैं, वो तब डूबेगा जब वो सारी company एक खतम हो जाएंगे, माल लीजे किसी small care fund में आपका पैसा निवेश है, वो सारी company बैट जाएं, ऐसी possibilities मुझे नहीं लगता शायद कभी आएगी, बाकि देखे, future में क्या हो जाए, कोई नहीं कह सकता है, बाकि returns mid cap से बुरे देखने को मिल सकते हैं क्या, यह हो सकता है, कि returns आपको mid cap से कम मिल जाएं, क्योंकि जरूरी नहीं है कि small cap के returns mid cap से हमेशा ही जादा रहेंगे, यह सब कुछ depend करता है कि जिन company के stocks में हमारे fund manager ने पैसा निवेश किया हुआ है, उनकी performance कैसी चल रही है, उमीद करता हूँ आपको भी आपका जो सवाल है वो clear हुआ होगा, अपना ये से रामचंदर जी कमेंटे सर मुझे 15,000 की SIP करनी है, 5 साल, 10 साल, 15 साल, सर या तो आप 55,000 की 3 funds लेना चाहते हैं, किस तरह से करना चाहते हैं, आप 15,000 का जो एमांट है उसको 5 साल चलाना चाहते हैं, 10 साल या 15 साल, यह थोड़ा सा यहाँ पर confusion हो गया है, मुझे थोड़ा सा confusion हो रहा है, लेकिन अगर देखिए आप 5 साल के लिए निवेश क ज्यादा रखिए, simply आप इसको इस तरह से कर सकते हैं, बहुत ज्यादा confusion हो रहा है, multi cap का options भी है, multi cap fund में निवेश कर दीजिए, diversified हो जाएगा portfolio, अच्छे returns आपको multi cap से भी मिलेंगे, लेकिन अगर आप थोड़ा सा सवाल मुझे clear करके भीज़ेगा, मैं फिर से आपको reply कर गया है, फिर से मैं कुछ दरूरी दी नहीं कि आपका मैं दुबारा सवाल नहीं लूँगा, दुबारा से मैं आपका सवाल लेकर उस पर प्रॉपर आपको समझा दूँगा, कि अगर 15,000 का ही portfolio बनाना है, तो किस तरह से आप इसको बना सकते हैं, तो दोस्तों ये आज किये जो मैंने आज की वीडियो के लिए पिक किये थे, उम्मीद करता हूं कि सभी को जो उनके सवाल थे, उनके जवाब प्रॉपर समझ में आई होंगे, देखिए दोस्तों रिकमेंडेशन ये बिल्कुल भी नहीं है, कि एवल एजुकेशनल परपस वीडियो आप लोगों के ल कराज इज द्राइब प्रॉपर समझ में आप लोगों के लिए भी आप लिए है।